नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। नौ साल का रिपोर्ट कार्ड एक तरफ सरकार पेश कर रही है, तमाम मंत्रियों को देश के कोने कोने में भेज दिया गया है, महासंपर्क अभियान में खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उतर गए हैं, लेकिन दूसरी तरफ से राहुल गांधी जो कि अमेरिका पहुँचे हैं, वहाँ से उन्होंने सरकार पर हमला किया है। इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा की। कांग्रेस पार्टी भी सरकार के खिलाफ देश भर में अपनी मुहिम छेड़ रही है। खास मेहमान pramod tiwari जी, राज्यसभा सांसद, कांग्रेस पार्टी की तरफ से, कांग्रेस दल के उपनेता राज्यसभा में हमारे साथ इस वक्त aaj tak पर लाइव जुड़ रहे हैं। प्रमोद जी, बहुत स्वागत है आपका aaj tak पर। मेरा पहला प्रश्न आपसे यही कि 2024 के चुनाव में जो जी जो 9 साल का रिपोर्ट कार्ड है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने अभियान की शुरुआत अभी से ही कर दी है, उसको काउंटर करने के लिए कांग्रेस की स्ट्रैटेजी क्या है?
बहुत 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 धन्यवाद अंजना जी।
इस एक साल में आप लोग क्या करेंगे जिससे आप मुकाबला कर सकें?
देखिए देखिए जो सच्चाई है उसको बयान करेंगे, जन जन तक पहुंचाएँगे, हम ले जाएँगे हर मतदाता तक, हर पोलिंग बूथ तक, क्योंकि हमारे पास अब कहने के लिए बहुत कुछ है। और मोदी जी की सरकार को अपनी सुरक्षा के लिए कोई रास्ता ढूंढे नहीं मिल रहा है। हम कुछ जैसे मुद्दे आपको बताएँ तो नौ साल को मैं अगर समराइज करूँ तो झूठे वायदों, फेंके गए उछाले गए जुमले, जनता के साथ वायदों का जो था वो उसके साथ विश्वासघात, और खास तौर से मैं एक चीज जरूर कहना चाहूँगा कि एक ऐसी सरकार आई जो पीछे जो वायदा करती है उसके बारे में बात ही नहीं करती, आगे बढ़ जाती है, आगे नए वायदे कर लेती है और उसके अनुसार चलती है। जिस सरकार ने ईमानदारी की बात की थी, जो भ्रष्टाचार के आरोप लगा के आई थी, वो सबसे भ्रष्ट सरकार निकली। अगर आप कहें तो नौ मुद्दे में गिना दूँ, जो ये अर्थव्यवस्था है सबसे बड़ी चिंता का विषय तो वही है हमारे। जिस तरीके से युवा बेरोजगारी, क्योंकि भारत युवाओं का देश है, आज हमारी आबादी दुनिया की सबसे बड़ी है, यहाँ थर्टी टू फोर्टी परसेंट बेरोजगारी युवाओं में बढ़ी है, जो सबसे ज्यादा चिंता का विषय है। जो रूरल सेक्टर है, गरीबी का सेक्टर है, ग्रामीण सेक्टर है, उसमें जो वेतन वृद्धि है वो निगेटिव की ओर चली गई है। अब याद करिए अंजना जी, आप तो थी उस समय जब पेट्रोल पचास साठ हुआ था, सरकार बनी थी, तो ये वायदा हुआ था कि हम इसको तीस रुपए पे बेचेंगे, आज सौ रुपए पे बिक रहा है। उस समय एक से तीस, एक से चालीस डॉलर पर बैरल था विदेशी बाजार में, दुनिया के बाजार में।
हाँ।
अब तो साठ, पैंसठ, सत्तर तक आ गया। तो ये उल्टा हुआ। गैस सिलेंडर में देखिए ना कितना हाई तोबा मचाती थी स्मृति जी, राजनाथ जी, सभी तो थे।
जब 300 से साढ़े तीन सौ, चार सौ हुआ था। अब तो गैस सिलेंडर 1100 के ऊपर जा रहा है, 1100 के आसपास, कई जगह 1100 के ऊपर चला गया है। रोजमर्रा की जिंदगी में अब अगर हम आ जाएं कृषि के क्षेत्र में, तो एक सबसे बड़ा वादा था लागत मूल्य का हम दुगना देंगे, दुगना तो हुआ नहीं। आज लागत निकालना मुश्किल हो रही, रोज आप दिखाती हैं, हम देखते हैं। फिर किसानों की जो सबसे बड़ी मांग थी, न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी, वो राज्य घोषणा कर रहे हैं, पर केंद्र ने जो वादा किया था कि हम केंद्र से करेंगे वो नहीं हुआ।
हम्म हम्म ठीक है,
और भ्रष्टाचार में 13 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक पार्लियामेंट नहीं चली अडानी जी के नाम पर।
ठीक है,
जिस तरह एलआईसी का, जिस तरीके से बैंकों का पैसा लगा, एसबीआई का पैसा लगा, या जितने लोग भाग गए। अब सबसे बड़ा मोदी जी का एक वायदा था, माफ कीजिए मैं बार बार मोदी जी का नाम ले रहा हूं कि ये सरकार में कोई है ही नहीं जिसका नाम ले सकूं, ये सिर्फ मोदी जी इसकी पहचान है और मोदी जी हैं।
हम्म
उन्होंने कहा था कि मैं अगर चीन ने कभी किया तो हम लाल आंख से लाल बात करेंगे। लाल क्या, यहां तो ठंडी बारात हो गई। 1500 जो मेरे पास फिगर है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो सकता है, सेंसिटिव मामला है इसलिए कह रहा हूं, 1500 वर्ग किलोमीटर पे आज भारत के सैनिक गश्त लगाने नहीं जा पा रहे हैं, उस पर चीन का आधिपत्य हो गया है। आज अगर आप देखो तो अरुणाचल की सीमा पे जो हो रहा है, पिथौरागढ़ की सीमा पे उत्तर प्रदेश में जो हो रहा है, सिक्किम की सीमा पे जो हो रहा है, और हमारे प्रधानमंत्री जी का वो ऐतिहासिक सर्वकालीन जवाब कि न कोई आया था, न किसी चौकी पे गया, न वहां कभी कोई पहुंच पाया, तो फिर ये 18 राउंड टॉक किस बात की हो रही है और क्यों कहा जा रहा है? भूल गई वो आप को याद होगा, आप तो कोई चीज भूलती नहीं है, जो फॉरेन की और डिफेंस की जारी हुई थी।
ठीक है, हाँ,
और सामाजिक सद्भाव में तो हालत ये, जब देश का प्रधानमंत्री ही कहे कि बटन दबाने के पहले बजरंगबली बोल देना, और बजरंगबली ने ऐसी गदा घुमाई कि कर्नाटक में उलट गए।
ठीक है,
सामाजिक न्याय का जहां तक सवाल है, अत्याचारों पे जो आपको 23% की वृद्धि हुई है दलितों पे, और लोकतांत्रिक संस्थाएं तो आजकल एक केडर एक ग्रुप के हवाले कर दी गई हैं, उनमें कहीं कुछ हो नहीं रहा है।
हाँ,
जन कल्याण की योजनाएं हमने देखा, वो ऐतिहासिक बयान जरा मैं अंजना जी आपको याद दिला दूं, याद करिएगा, जब लाशें बिखर रही थी 1 और 2 कोविड में, तो ऐतिहासिक जवाब था पार्लियामेंट के अंदर स्वास्थ्य मंत्री जी का, एक भी मौत ऑक्सीजन की कमी से नहीं हुई है। मैं तो 42 साल 43 साल से पॉलिटिकल लाइफ में हूं, कितने मैंने जगहों पे जाके कंडोलेंस दिया जहां ऑक्सीजन नहीं मिल पाई और मरीज को हम बचा नहीं पाए।
पर पर इस पर प्रमोद जी, बीजेपी का जवाब है कि कांग्रेस शासित राज्यों ने भी रिपोर्ट में यही लिख के भेजा कि ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत नहीं हुई, जिसमें कांग्रेस शासित राज्यों ने भी यही रिपोर्ट भेजी।
तो अगर आप देखें तो मैं देखिए, congress उस समय सिर्फ तीन राज्यों में थी, उन्होंने वहां की स्थिति बयान की, पूरे देश की स्थिति में।
छोटा सा जवाब।
चलिए हम अंजना जी आप पे छोड़ देते हैं, अगर आप इस बात को विश्वास करती कि एक भी आदमी ऑक्सीजन के कमी से नहीं मरा, तो जो दिखाया था aaj tak ने उस समय लंबी लाइनें और ये और लोग तड़प रहे हैं, वही जो आपने दिखाया था मैं सबूत में पेश करता हूं।
बिल्कुल, और ऑक्सीजन की कमी से कई लोगों की देश भर में मौत हुई। हर राज्य को ईमानदारी से अपने नंबर्स देने चाहिए थे, तब सेंटर भी उन नंबर्स को कहती, क्योंकि दिल्ली और दिल्ली में हम लोगों ने देखा, सबने देखा ऑक्सीजन की कमी से लोग मर रहे थे, लेकिन सब राज्यों ने ऐसी रिपोर्ट दी।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चूंकि चूंकि चूंकि
लेकिन अब वापस बड़े मुद्दे पर आते हैं।
जी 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 अंजना जी, this is
आप उपनेता हैं Congress दल के राज्यसभा में, सर, क्या आपको नहीं लगता है कि संसद भवन के उद्घाटन पर आप सबको वहां पर मौजूद होना चाहिए था?
जी
क्योंकि ये संसद कोई बीजेपी की थोड़ी है, ये टैक्स पेयर, ये हमारे पैसे से बनी हुई संसद है और इस देश में उसकी ताकत लोकतंत्र से है, जिसमें आपकी भूमिका सरकार से भी बड़ी है।
देखिए, हाँ बिल्कुल आप बिल्कुल
प्रमोद जी,
देखिए, लोकतंत्र में पक्ष और विपक्ष दो पहिए होते हैं जिस पर हाँ। अ, सरकारें चलती हैं, सदन चलता है। लेकिन एक चीज जरा साफ देखिए, aaj tak मेरी समझ में आया, मैं भी चाहता था मैं भी रहूं, नेता विरोधी दल का भाषण हो, सारे लोग रहें, इस ऐतिहासिक पल का हर आदमी साझेदार बनना चाहता था। पर आप बताएं, जिस तरह से एक राष्ट्रपति जो हमारी संसद की मुखिया होती, मैं तो मैंने आपसे बताया चार दशक से ज्यादा का मेरा राजनीतिक सक्रियता है, दोनों सदनों को संबोधित करने का अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति का है। संविधान में दिया हुआ है कि the first citizen of the country is the president of India, और संसद का मुखिया वो होता है। तो जब संसद का मुखिया देश में मौजूद है, दिल्ली के आसपास है, उपलब्ध है, तो फिर उसकी उपेक्षा करके प्रधानमंत्री जी ने ऐसा क्यों किया? प्रधानमंत्री जी ने क्यों किया? फिर हमारे अनुरोध को स्वीकार नहीं किया। फिर एक ही शताब्दी का एक इवेंट था, क्या इस कार्यक्रम के लिए एक सर्वदलीय बैठक नहीं बुला सकते थे हम लोग? आपसी सहमत से नहीं कर सकते थे? क्या भारत के प्रधानमंत्री जी को अपनी तरफ से पहल करके नेता विरोधी दल और दलों को आमंत्रित नहीं करना चाहिए था, या ज्वाइंट सेक्रेटरी के हाथ का पत्र भेज देना चाहिए? सिर्फ राष्ट्रपति ही नहीं, उपराष्ट्रपति जो होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सभापति होता है राज्यसभा का। उसका जो कार्ड आया था हम लोगों के पास, उसमें उसका कोई जिक्र ही नहीं था। तो ये क्या जिद है प्रधानमंत्री जी आपकी कि जो करेंगे आप ही करेंगे? आप राष्ट्रपति जो दलित हैं, अनुसूचित जात की हैं, महिला हैं, इसलिए उनसे नहीं होने देंगे। अरे उपराष्ट्रपति से करा देते, उपराष्ट्रपति तो पढ़े लिखे योग्य व्यक्ति हैं, किसी से करा देते। लेकिन आप जब संविधान की मर्यादाएं तोड़ रहे थे, संसद की मर्यादाएं तोड़ रहे थे, सदन की मर्यादाएं तोड़ रहे थे, तो विपक्ष न उसमें भागीदार होना चाहता था, न हम साझीदार होना चाहते थे। इसलिए बड़े दुखी मन के साथ, फिर से दोहरा दूं, बहुत दुखी मन के साथ हम परंपराएं टूटती देखते रहे और हमने बहिष्कार किया।
प्रमोद जी, जो नौ सवाल आपने पूछे उसमें मुख्य चीज पर आते हैं, क्योंकि राहुल गांधी कर्नाटक की जीत हो या फिर अभी भी विदेश से वो चोट कर रहे हैं, क्या इससे वोट मिलेंगे, इस पर मैं आपसे चर्चा करूँगी। प्यार की दुकान, वो कह रहे हैं कि नफरत का बाजार इन्होंने खोला हुआ है, हम उसमें प्यार की दुकान सजाना चाह रहे हैं।
मुझे तो हाँ हाँ मोहब्बत नहीं, मोहब्बत के मोहब मोहब्बत की मोहब्बत की दुकान,
क्या आपको लगता है कि ये एक मोहब्बत की दुकान कह लीजिए तिवारी जी, मोहब्बत की ये जो दुकान राहुल गांधी जी कह रहे हैं, क्या आपको लगता है कि उससे आप हिंदुत्व का जो एक एक टोन है बीजेपी का, जिसकी वजह से वो यूपी में, देखिए आप उत्तर प्रदेश के इतने बड़े नेता हैं, यूपी में उन्होंने वापसी की, पूरी रवायत बदल दी वहाँ की, यूपी में उनको पिछली बार भी अच्छी सीटें मिली, लोकप्रियता में उछाली है बीजेपी की, जितने सर्वेस बता रहे हैं। क्या आपको लगता है कि हिंदुत्व जो एक बॉन्ड की तरह, एक ग्लू की तरह वो इस्तेमाल कर रहे हैं उत्तर भारत में खास तौर पर, उसको आप काउंटर कर पाएँगे कि हम नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं?
देखिए ए, मैं बहुत साफ कह दूँ अंजना जी, ये दोनों मुद्दे, चाहे भारत जोड़ो यात्रा हो और चाहे उसी में तो बोला था नफरत की दुकान हम बंद करेंगे, नफरत की बाजार मोहब्बत की दुकान खोलेंगे, इनका इलेक्शन से कुछ लेना देना नहीं है। इसे इलेक्शन के पैमाने से आप न लें। ये इत्तेफाक है कि भारत जोड़ो यात्रा 21 विधानसभा क्षेत्रों से होकर गुजरी कर्नाटक में और 17 कांग्रेस ने जीती, ये इत्तेफाक है। जहाँ तक बात है, आप कह रही हैं कि धर्म के नाम पे, तो 90 परसेंट से ज्यादा तो कर्नाटक में हिंदू थे, तो फिर कैसे जीत गई कांग्रेस? एक न एक दिन, मैं उसे दूसरे शब्दों में कहता हूँ, ये नफरत की दुकान बंद होगी और सर भाईचारा सर्वधर्म जीतेगा और उस दिन भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो जाएगा। हाँ, मानता हूँ मैं, धर्म आप कहेंगे कि पिछली बार भी जीते उत्तर प्रदेश में, इस बार भी जीते, हाँ जीते, पर धर्म की दुकान कभी चल तो जाती है। इन्होंने जितने मुद्दे थे सबको डाल दिए, देख लिए, लेकिन आप जरा सा नगर निकाय के छोड़ दीजिए महानगरों के, देखिए भाजपा की हालत बहुत अच्छी नहीं है, रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। पंचायत के चुनाव हुए थे, जिला पंचायत में रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। फिर भी मैं कहता हूँ कि धर्म के नाम पे दुरुपयोग करके उसका इन्होंने निश्चित रूप से वोट लिए हैं।
हम्म।
पर मुझे ऐसा लगता है कर्नाटक ने और हिमाचल, जहाँ तो 95 परसेंट के ऊपर हिंदूज हैं, अगर वहाँ पे लोगों ने पसंद किया है, भाजपा को हराया है, तो ऐसा पूरे देश में होगा,
अभी तो अब प्रमोद जी, हाँ, pramod tiwari जी, आप तो उत्तर प्रदेश से आते हैं, अब राम मंदिर का भी शुभारंभ वहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया और अगर मंदिर बन जाता है 24 के पहले तो उद्घाटन भी करेंगे।
ऐसा मैं समझता हूँ।
देखिए, इसी के साथ 80 करोड़ लाभार्थियों को वो भोजन भी दे रहे हैं। राज्य, राज्यों के चुनाव में और लोकसभा चुनाव में जनता अलग अलग वोट करती है। आपने राजस्थान में ही देखा, कांग्रेस की सरकार वहाँ बन गई, लेकिन सारी की सारी सीटें लोकसभा में बीजेपी को चली गई। कई राज्यों में इस तरह का उदाहरण है। क्या आपको लगता है कि राज्यों के पैमाने पर एक तो केंद्र को लेकर और यूपी पर मेरा प्रश्न है, अभी तो राम मंदिर का भी उद्घाटन होना है, आखिरी प्रश्न।
मैंने कहा, मैंने बिल्कुल बिल्कुल मैं सहमत हूँ आपसे, बिल्कुल सहमत हूँ आपसे। उस समय एक आ, हमारे दलित वर्ग से आने वाले राष्ट्रपति थे, उनकी उपेक्षा की गई, पहुँच गए <coughs> हमारे प्रधानमंत्री जी, उन्होंने शिलान्यास कर दिया, जबकि शिलान्यास बहुत पहले हो चुका था। इसमें कोई दो राय नहीं कि मंदिर मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी का आखिरी युद्ध, आखिरी हथियार इस्तेमाल वो करेंगे। लेकिन मैं जुड़ा रहा हूँ उत्तर प्रदेश से सन अस्सी से, और 86 87 के बाद राम मंदिर का मुद्दा आया। दो तीन उतार चढ़ाव होता है। जब उस समय की जो बाबरी मस्जिद कही जाती थी वो ध्वस्त हुई, तो 93 में ये सरकार नहीं बना पाए 6 दिसंबर बानवे के बाद। 96 में नहीं बनी इनकी सरकार। ये इन सारे बातों में मंदिर मुद्दा जो है अकेले इनको उत्तर प्रदेश में जीत नहीं दिलाएगा, ये मैं आपसे दावे से कर रहा हूं। दूसरा एक जो सबसे महत्वपूर्ण प्रयास हमारा चल रहा है, मैं दल के उपनेता के रूप में भी कह रहा हूं, हमारा है वन टू वन, यानी एक विपक्ष का एक भाजपा का, हम लड़ाएँ, वोटों के बंटवारे को रोकें। तो जैसे 32% वोट पाकर 31.8% वोट पाके 2014 में भाजपा आई थी, या 3-4% बढ़ा के 2019 में आई, वो जो वोटों का बंटवारा।
ऐसा ऐसा सीट शेयरिंग का फॉर्मूला हो पाएगा क्या? Sir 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 बहुत बड़ा आपने मुद्दा छेड़ा है, क्योंकि अगर ऐसा होगा हर सीट पर बीजेपी वर्सेस ऑपोजिशन की एक पार्टी वाली स्थिति बनेगी, वोट नहीं बटेगा, तो बहुत बड़ा एडवांटेज ऑपोजिशन होगा ये।
हम्म हम्म
लेकिन क्या ऐसी सूरत बनेगी? अधीर रंजन चौधरी बंगाल में सीटें छोड़ने को तैयार नहीं है, आप सपा के लिए यहाँ पर सीटें नहीं छोड़ेंगे?
देखिए
छोड़ेंगे?
देखिए
सपा के लिए क्या सीटें छोड़ देंगे यूपी में?
आप आप
बंगाल और यूपी पर जवाब।
आप अगर जब आप मुझे मौका देंगी तो मैं पूरी बात बंगाल, उत्तर प्रदेश भी कहूँगा और पूरे भारतवर्ष की भी कहूँगा।
प्रमोद जी।
देखिए, मैं लगातार संपर्क में था 13 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक, दल के उपनेता होने के नाते मैं कोऑर्डिनेट कर रहा था। आप याद करिए, 4-5 दल भी नहीं खड़े होते थे कांग्रेस के साथ। आज चाहे ये बाइकाट हो और चाहे सदन का बाइकाट हो, 20-20 दल खड़े हैं। मैं मानता हूं बंगाल की अपनी समस्या है, दिल्ली पंजाब की अपनी समस्या है, उत्तर प्रदेश की अपनी समस्या है, लेकिन आने दीजिए चुनाव। व्यापक हित में व्यापक हित में कुछ हम एक होंगे और कुछ मोदी जी के जुल्म हमको एक कर देंगे। जिस तरह ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स का इस्तेमाल भाजपा के फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन की तरह हो रहा है, ये हमको एक करने में सहायक होगा, क्योंकि लड़ाई किसी पार्टी को अकेले रहने के लिए नहीं होगी, देश का लोकतंत्र बचाने के लिए होगी। और एक बात फिर मैं कह दे रहा हूं, बहुत से लोगों के मन में डर है, अंजना जी आपसे कह रहा हूं मैं, और इसलिए कह रहा हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ कि लोगों के मन में एक डर है, कहीं मोदी जी तीसरी बार आ गए तो क्या चुनाव फिर दोबारा हो पाएंगे? तो ये सारे सवाल हैं, हमको एक करेंगे और हमें पूरा विश्वास है देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, देश को बचाने के लिए हम अपने निजी हित कुर्बान करेंगे, राष्ट्र हित को आगे रखकर कम ज्यादा सीटों पर समझौता करेंगे और मोदी सरकार को 100 सीटों पर समेट देंगे।
विपक्ष की तरफ से विपक्षी एकजुटता पर आपका दावा बहुत बड़ा है, लेकिन चलिए आने वाले वक्त में क्या होता है उस पर नजर रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका pramod tiwari जी, राज्यसभा के सांसद और congress दल के राज्यसभा में उपनेता, हमारे साथ aaj tak पर जुड़ने के लिए।
अंजना जी, बहुत अच्छा लगा, बहुत दिनों बाद, बहुत दिनों बाद, बहुत दिनों बाद आपके सामने आने का।
जी, बहुत दिनों बाद बात हुई।
धन्यवाद, धन्यवाद जी अंजना जी।
बहुत धन्यवाद आपका pramod tiwari जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम सवालों के जवाब देने के लिए।